भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का sarkari adhyapak चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, CTET परीक्षा की हम यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं और ये है इसमें पंद्रहवां लेक्चर। आपकी CTET परीक्षा के लिए हम चौदह बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं पंद्रहवें टॉपिक को, जिसका नाम है विस्मृति। विस्मृति अगर इसका शाब्दिक अर्थ बोले हिंदी में क्या है तो इसको बोलते हैं भूलना। ठीक है, जब हम चीज़ों को भूलते हैं तो उसको बोलते हैं विस्मृति। इंग्लिश में इसको फॉरगेटिंग कह सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। कई सारी चीज़ें हैं, छोटा टॉपिक है। इससे ठीक पहले मैं स्मृति पढ़ा चुका था, यानी कि मेमोरी। स्मृति और विस्मृति एक साथ एक प्रश्न इनसे हर बार पूछा जाता है, तो इस बार भी पूछा जाएगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, छोटा वीडियो रहेगा, कोई ज़्यादा वो नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं। sarkari adhyapak चैनल आपके लिए बनाया गया है, SCBRIBE करना है आपको, इसके बराबर में जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस कर लेना है। अब जान लेते हैं सबसे पहले विस्मृति है क्या। एक सीधी सी सिंपल सी डेफिनेशन इसकी क्या हो सकती है। कोई भी हम टॉपिक पढ़ते हैं, कोई भी हम टॉपिक पढ़ते हैं तो होता क्या है कि कोई भी अब जब हम टॉपिक पढ़ते हैं तो उसकी एक सिंपल सी डेफिनेशन बनानी पड़ती है आपको। ऐसा नहीं है जो जो बुक्स में डेफिनेशन दी गई है उसके अलावा आपको अच्छे से याद हो जाए वो टॉपिक, उसके लिए एक सिंपल सी डेफिनेशन आपको अपने आप बनानी होती है। तो हर एक टॉपिक की हम एक सिंपल सी डेफिनेशन बना लेते हैं। तो यहाँ पर विस्मृति की सिंपल डेफिनेशन क्या है, तो सीखी गई जानकारी को याद करने की विफलता। जब हमने पहले कोई जानकारी सीखी है, अपने मस्तिष्क में ग्रहण की थी, उसको अब हम याद नहीं कर पा रहे हैं, हमको वो याद नहीं आ रही है, तो उसको बोलते हैं दोस्तों विस्मृति। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जब हम कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं तो क्या है, कई सारे मनोवैज्ञानिकों की डेफिनेशन उसमें होती हैं। तो इसमें बेसिकली तीन डेफिनेशन है स्मृति वाले चैप्टर में। एक मन की है, एक जेम्स ड्रेवर की है, एक फ्रायड की है। मन की डेफिनेशन क्या है कि ग्रहण किए गए तथ्यों को धारण करने या पुनः स्मरण करने की असफलता विस्मृति है। ठीक है, जो हमने तथ्यों को धारण किया था अपने मस्तिष्क में, तो उनको अगर हम दोबारा से स्मरण करना चाहते हैं, याद करना चाहते हैं और ऐसा नहीं कर पाते हैं, तो उसको क्या बोला गया है, विस्मृति, मन के शब्दों में। ठीक है, अब यहाँ पर है जेम्स ड्रेवर के अनुसार। जेम्स ड्रेवर के अनुसार विस्मृति है क्या, तो विस्मृति का अर्थ है किसी समय प्रयत्न करने पर भी किसी पूर्व अनुमान का स्मरण करने या पहले सीखी हुई क्रिया को करने की विफलता क्या है, स्मृति है। तो ये इनकी डेफिनेशन है। मतलब सभी की अगर आप डेफिनेशन पढ़ोगे तो बोलने का मतलब वही है जो हमने अपनी सिंपल डेफिनेशन में बताया है कि सीखी गई जानकारी को फिर से याद करने की विफलता। ठीक है, और यहाँ पर फ्रायड की डेफिनेशन भी वही है, विस्मरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा दुखद अनुभवों को स्मृति से अलग कर दिया जाता है। स्मृति यानी कि हमारी जो मेमोरी होती है उससे जब हम दुखद अपने जो अनुभव हैं उनको अलग कर देते हैं तो उसको बोला गया है विस्मृति। अब यहाँ पर ये इसलिए इन्होंने बोला है कि जो दुखद अनुभव होते हैं हम उनको ही अपने मस्तिष्क से अलग करते हैं, और जो चीज़ें हमें याद नहीं आती, यहाँ पर फ्रायड ये बोलना चाह रहे हैं कि जो चीज़ें हमें याद नहीं आती इसका मतलब ये है कि हमने उनको क्या है, इंपॉर्टेंस नहीं दी थी, वो हमारे लिए क्या ही दुखद थी, इसलिए हमने उनको अपने मस्तिष्क से निकाल दिया था। तो यहाँ पर ये बोलने की कोशिश की गई है डेफिनेशन में फ्रायड के द्वारा।
तो ये तीन डेफिनेशन आपको याद रखनी है, मन, जेम्स ड्रेवर और फ्रायड। आगे बढ़ते हैं कुछ अब जो विस्मृति है तो ये एक कैसी प्रक्रिया है, एक निष्क्रिय प्रक्रिया है या फिर एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है। तो सबसे पहले तो ये क्या है, तो सबसे पहले तो ये एक प्रक्रिया है। किस चीज़ की प्रक्रिया है, तो एक मानसिक प्रक्रिया है। जैसे हमने स्मृति वाले चैप्टर में पढ़ा था, स्मृति क्या है, जब हम मस्तिष्क से संबंधित कोई भी प्रोसेस हो रही है तो उसको बोलते हैं मानसिक प्रक्रिया। तो स्मृति के बारे में यही बोला गया है कि ये एक मानसिक सक्रिय प्रक्रिया है या फिर निष्क्रिय प्रक्रिया है। तो यहाँ पर जो मनोवैज्ञानिक हैं वो भी दो भागों में बट गए हैं, एक तरफ है एविंगहॉस, दूसरी तरफ है फ्रायड, म्यूलर और आदि एक दो और हैं। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर एविंगहॉस हैं, इन्होंने विस्मृति को एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया माना है। एबिंगहॉस ये कहते हैं कि ये क्या है, हमारी निष्क्रिय, यानी कि इसमें जान नहीं है। अब फ्रायड और म्यूलर क्या कहते हैं कि ये एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है। ठीक है, याद रखेंगे विस्मृति को दो भागों में बांटा गया है, मनोवैज्ञानिकों में मतभेद है। एबिंगहॉस ने माना है कि ये एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया है, फ्रायड म्यूलर ने माना है कि विस्मृति एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। ठीक है, तो चलिए दो टॉपिक यहाँ पर वो कम कंप्लीट कर चुके हैं। अब यहाँ पर एक टॉपिक देखिए, विस्मृति के सैद्धांतिक कारण। विस्मृति के सिद्धांत दोस्तों अलग हैं, विस्मृति के सैद्धांतिक कारण अलग हैं। यानी कि इस चैप्टर में, यानी कि इस वाले हम स्लाइड में पढ़ेंगे कि जब हम चीजों को भूलते हैं, यानी कि विस्मृति यानी कि जब हम चीजों को भूलते हैं तो उसके सैद्धांतिक कारण क्या हैं, साइंटिफिक कॉज क्या है। ठीक है, इसके सिद्धांत नहीं पढ़ रहे हैं हम, इसके साइंटिफिक कॉज पढ़ रहे हैं विस्मृति के। तो सबसे पहला जो सिद्धांत है वो है अनाभ्यास का सिद्धांत। अनाभ्यास यानी कि अभ्यास नहीं करना। अनाभ्यास का क्या मतलब है, अभ्यास नहीं करना। तो जब भी हम किसी भी चीज का अभ्यास नहीं करते हैं तो इसको बोलते हैं विस्मृति का सैद्धांतिक कारण, अनाभ्यास का सिद्धांत। अब ये सिद्धांत दिया है एविंगहॉस ने, याद रखेंगे ये सिद्धांत किसने दिया है, एविंगहॉस ने। एक है दमन का सिद्धांत, यानी कि जो पुरानी हमारी यादें हैं उनका दमन कर देना। तो जैसे हमारी जो अच्छी याद होती है तो उनका हम दमन नहीं करते हैं, लेकिन जो हमारे दुखद अनुभव होते हैं, हमारे जो दुखद अनुभव होते हैं उनका हम दमन कर देते हैं। तो यहाँ पर दमन का सिद्धांत में यही बोला गया है, फ्रायड ने ये सिद्धांत दिया है। फ्रायड ने अपने इस सिद्धांत में ये बोला है कि जो पुराने हमारे दुखद अनुभव हैं उनको हम जबरदस्ती क्या है भुला देते हैं, और यही बोला है सिद्धांत में, दमन के सिद्धांत में। ठीक है, इसलिए हम चीज़ों को भूलते हैं। ठीक है, याद रखेंगे दमन के सिद्धांत में क्या है, पुरानी चीज अनुभव है, दुखद अनुभव है, उनको भुला देना और हम विस्मृत, जैसे हम चीज़ों को फिर याद नहीं कर पाते।
बाधा का सिद्धांत, ये सिद्धांत दिया है गुलर ने, वुडवर्थ ने, विलजेकर आदि मनोवैज्ञानिकों ने इस सिद्धांत को माना है। इस सिद्धांत में क्या है, बाधा का सिद्धांत, यानी कि चीज को कोई भी एक सिचुएशन है, कोई भी एक है, कुछ है, तो उसको याद करने में बाधा उत्पन्न हो रही है। जैसे आप ये मान सकते हैं, जैसे आपने एक नया फ़ोन लिया, नए फ़ोन में क्या है, आपके पहले वाले फ़ोन में लेफ्ट की तरफ थे, जैसे वॉल्यूम अप करने का बटन और वॉल्यूम डाउन करने का बटन लेफ्ट में था, लेकिन जब आपने नया फ़ोन लिया तो ये राइट में आगे बटन, तो इससे क्या मतलब होता है कि आपको बाधा उत्पन्न होगी। तो यहाँ पर ये बाधा उत्पन्न के कारण आप भूल रहे हो कि आपके जो मोबाइल है उसमें लेफ्ट में बटन है, ठीक है। तो इस बा ये है बाधा का सिद्धांत। बाधा का सिद्धांत क्या है कि कोई भी बाधा आ जाए किसी भी चीज़ को याद करने में, तो इसी वजह से हमें चीज़ें याद नहीं आती क्योंकि उसमें बाधा आ जाती है। और ये सिद्धांत दिया है बाधा का सिद्धांत गुलर, वुडवर्थ और विल्जेकर आदि ने, ठीक है। विस्मृति के ये सैद्धांतिक कारण हैं दोस्तों, ये आपको याद रखने हैं। अनाभ्यास का सिद्धांत, दमन का सिद्धांत, बाधा का सिद्धांत। अनाभ्यास का सिद्धांत एविंगहॉस, दमन का सिद्धांत फ्रायड, बाधा का सिद्धांत गुलर, वुडवर्थ और विल्जेकर। आगे बढ़ते हैं। विस्मृति के कारण क्या क्या हैं, यानी कि क्या क्या कारण हैं जब हम चीज़ों को भूल जाते हैं। हम चीज़ों को क्यों भूलते हैं, बेसिकली ये बोला गया है कि हम चीज़ों को क्यों भूलते हैं, क्या इसके कॉज हैं। तो सबसे पहला है विषय सामग्री का स्वरूप। जैसे विषय सामग्री जब आप बच्चा पढ़ रहा है या फिर कोई भी आप कोई भी वयस्क है कुछ भी पढ़ रहा है या फिर कोई भी काम कर रहा है, तो विषय सामग्री अगर कठिन है तो उसको वो जल्दी भूल जाएगा। जैसे आपने मैथमेटिक्स में देखा होगा कई सारे चैप्टर ऐसे होते हैं, एल्जेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री, तो उनको जल्दी भूल जाते हैं बच्चे। तो वो क्या है, विषय सामग्री का स्वरूप है, यानी कि कैसा है, जटिल है, ठीक है। तो जटिल चीज़ों को जल्दी जल्दी भूलते हैं, सरल चीज़ों को याद याद रखती हैं। तो इस तरह से हम भूलते हैं चीज़ों को, ठीक है। दूसरा है विषय वस्तु का आकार, यानी कि जो हम पढ़ रहे हैं या फिर जो चीज़ हम कर रहे हैं उसका आकार काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो इसका एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे आप या फिर हम छोटी कक्षाओं में थे तो हम क्या करते थे, जो शॉर्ट आंसर होते हैं उनको जल्दी याद कर लेते थे, क्योंकि वो कितने होते थे, दो लाइन के होते थे। और जो कई सारे लॉन्ग आंसर होते थे, छः से सात लाइन के होते थे, हम क्या करते थे, उनको छोड़ देते थे। तो विषय वस्तु का वहाँ पर आकार क्या था, बड़ा था। अब छः सात का लाइन का जो आंसर है वो हमने याद किया, एक हमने दो लाइन का आंसर याद किया, तो जो दो लाइन का आंसर है वो तो हमें याद रहेगा, लेकिन छह लाइन का जो आंसर है इसको याद रखने में काफ़ी ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ेगी और इसको आप बार बार भूलोगे भी। विषय वस्तु का आकार बड़ा है इसलिए विस्मृति का ये एक कारण है, ठीक है। याद रखेंगे विस्मृति का कारण क्या है, विषय वस्तु का आकार भी हो सकता है। तीसरा हो सकता है सीखने की मात्रा, यानी कि आप कितना सीख रहे हैं। अगर आप कम चीज़ सीख रहे हैं, जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपने सीखा, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर आप सीख लोगे तो आप सीख लोगे कि हाँ ये इसका फॉर्मूला है, A square plus B square plus two A B. अगर आपसे बोला जाए कि इस तरह के सारे जो फॉर्मूले हैं वो ए माइनस बी भी आपको करना है, A square plus B square भी करना है, A cube minus B cube, A cube plus B cube, सारे फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। तो सीखने की मात्रा यहाँ पर क्या होगी, ज़्यादा हो गई, तो इस वजह से भी आप चीज़ों को भूल जाओगे। रुचि या ध्यान का अभाव, जैसे इसका एक एक, एक, एक एग्जाम्पल और लेता हूँ मैं। सीखने की मात्रा यानी कि आपको एक नाम बता दिया कि ये एक नाम है, आपको याद रखना है, तो एक नाम क्या है आपको याद रहेगा। एक साथ आपको पाँच से दस पाँच से दस नाम या फिर छः सात नाम याद करवा दिए तो आपको याद नहीं रहेंगे, ठीक है। अगला कारण है विस्मृति का, रुचि या ध्यान का अभाव। तो ये एक सिंपल सा पॉइंट है कि आपकी अगर रुचि होगी किसी चीज़ में, अगर नहीं होगी और आपका किसी चीज़ में ध्यान नहीं होगा तो उसको आप जल्दी भूल जाओगे, ठीक है। समय अंतराल, जैसे कोई भी बस चीज़ आपने सीखी, कोई भी फॉर्मूला आपने सीखा, तो उसको सीखने बाद सीखने के बाद अगर ज़्यादा समय आपने उसकी प्रैक्टिस नहीं की, समय अंतराल अगर ज़्यादा आ गया तो पहले को आप भूल जाओगे। जैसे आप कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो, आधा चैप्टर आपने पहले पढ़ लिया, फिर आप दो महीने बाद, चार महीने बाद आधा चैप्टर पढ़ रहे हो, तो जो पहले वाला आधा है वो भी आप भूल जाओगे। तो ये होता है दोस्तों समय अंतराल। किसी भी चीज़ को एक बार में ही याद करना होता है, ज़्यादा अगर समय अंतराल हो गया तो आप उस चीज़ को भूल जाओगे। समय अंतराल का भी, समय अंतराल भी एक कारण है विस्मृति का, ये कह सकते हैं हम, ठीक है। पुनरावृत्ति की कमी, यानी कि आप रिवीजन नहीं कर रहे हो, तो ये तो आपको भी पता है, रिवीजन नहीं करते हो तो आप क्या है चीज़ों को भूल जाते हो, तो ये भी एक कारण है। मस्तिष्क की चोट या दुर्घटना, कोई भी दुर्घटना होने पर मस्तिष्क की अगर आपको चोट लग जाए तो क्या है चीज़ों को भूल जाते हैं। कई सारे सीरियल्स में, कई सारी मूवीज में आपने ये देखा होगा, बड़ा ही सिंपल सा है। आगे बढ़ते हैं विस्मृति के सिद्धांतों की तरफ। विस्मृति के सिद्धांत इंपॉर्टेंट है। पहला है चिन्ह हास का सिद्धांत। तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि कौन सा सिद्धांत किस मनोवैज्ञानिक ने दिया है। चिन्ह हास का सिद्धांत दिया है दोस्तों थॉर्नडाइक ने। यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि कौन सा सिद्धांत किसने दिया है। व्यतिकरण का सिद्धांत दिया है वुडवर्थ और पिलजेकर ने। अभिप्रेरणा का सिद्धांत दिया है फ्रायड ने, ये आपको पता ही होगा। और अनुभवत्ता का सिद्धांत है, ये कई सारे मनोवैज्ञानिकों का एक मत है, तो इसलिए इसमें किसी का नाम नहीं है। चलिए बढ़ते हैं। चिन्ह हास का सिद्धांत थॉर्नडाइक का है। इसमें क्या है कि कोई वस्तु आपके सामने रहती है तो आपको याद रहती है, आपके सामने से हट जाती है तो आपको याद नहीं रहती है, ठीक है। व्यतिकरण के सिद्धांत में क्या है? व्यतिकरण के सिद्धांत में यह है कि कोई भी अगर बाधा आ जाए और उसके कारण आप किसी चीज को भूल जाओ तो उसको बोलते हैं व्यतिकरण का सिद्धांत। व्यतिकरण का सिद्धांत क्या होता है? किसी बाधा के कारण भूलना। व्यतिकरण का सिद्धांत क्या होता है? किसी बाधा के कारण भूलना। जैसे अभी मैंने आपको बताया कोई बाधा उत्पन्न होगी बीच में।
अभिप्रेरणा सिद्धांत ये दिया है, ये आपको पता ही है, अभिप्रेरणा प्रदान करना। अभिप्रेरणा मतलब प्रदान नहीं करेंगे तो बच्चा जल्दी भूल जाएगा, तो अभिप्रेरणा का सिद्धांत भी विस्मृति के सिद्धांतों में आता है और ये दिया है फ्रायड ने। अनुवहता का सिद्धांत, अनुवहता का सिद्धांत क्या क्या कहता है कि जानकारी अगर दिमाग में आने से पहले ही अगर बाधा थोड़ी सी भी आ गई तो आप क्या है उस चीज़ को भूल जाओगे। जैसे आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो, टीचर बहुत आराम से आपको पढ़ा रहा है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, बीच में एकदम गर्मियां हैं और बीच में लाइट चली गई और आपकी कक्षा का जो फैन है, पंखा है, वो बंद हो गया, तो बीच में बाधा उत्पन्न होगी यहाँ पर पढ़ाई में, तो उस चीज़ को आप जल्दी भूल जाओगे। अब तो ये विस्मृति के कुछ सिद्धांत हैं, तीन से चार से पांच सिद्धांत होते हैं। ज़्यादातर जो प्रश्न पूछे जाते हैं विस्मृति के कारण क्या हैं और विस्मृति के सैद्धांतिक कारण से प्रश्न ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ये चैप्टर बस इतना ही है विस्मृति विस्मृति वाला। उम्मीद है कि आपको यहाँ से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको यहाँ से कुछ भी नया सीखने को मिला तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। पहली बार आए तो चैनल को SCRIBE जरूर कर लेना है। धन्यवाद।